इधर पिछले कई दिनों से सुर्खियों में छाई उत्तर प्रदेश की PCA सदिकारी जोती मौरिया और उनके पती आलोक मौरिया के बीच का जगड़ा बढ़ता ही जा रहा है। करने के आरोप लगाए। आलकि News18 इसकी पुष्टी नहीं करता। लेकिन इस ओडियो में SDM जोती मौरिया अपने पती आलोक पर शादी के बाद पैसे और गाड़ी के लिए परिशान करने का आरोप लगाने की बाद केती सुनी गए। जोती मौरिया के शादी 2010 में हुई थी इसके बाद 2016 में वो PCS अधिकारी बनी। यूपी के कुछ जिलों में SDM रहने के बाद जोती मौरिया इस वक्त बरेली में तैना था। और उन पर पती आलोग मौरिया ने कई गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने जोती मौरिया पर PCS अधिकारी बनने के बाद रिश्टा तोडने और उन्हें धोका देने का आरोप मढ़ा। जिसके बाद जोती मौरिया ने भी पती आलोग के एक एक आरोप का जवाब दिया। और PCS अधिकारी जोती मौरिया यहीं नहीं रुकी उन्होंने पती आलोग के सारे आरोपों को जूटा बताते हुए उन पर जासूसी करने का भी आरोप मर दिया। जोती मौरिया का आरोप है कि कुछ रोज पहले आलोग मौरिया ने उनकी WhatsApp चैट हैक कर लिया था। और आरोप है कि बाद में आलोग मौरिया उनकी WhatsApp चैट को सोशल मीडिया पर वारल करने की धंकी देकर उन्हें ब्लैक मेल करने लगे ताकि वो किसी तरह से उनसे एक मोटी रकम मसूल कर सके। SDM जोती मौरिया का आरोप है कि ब्लैक मेल करने के लिए आलोग ने पहले उनका मौबाइल फोन हैक किया और फिर WhatsApp से उनकी नीजी बातचीच चुरा लिए जोती मौरिया का ये भी इलजाम है कि जब उन्होंने पैसे देने से इंकार किया तो आलोग ने उनकी चैट सोशल मी पस्ति इस्ते इस्तवाल और पर रिश्वत लेने का आरोप लगा दिया चबूत के तौर पर उन्होंने मीडिया के सामने एक डायरी भी रखी प्रियाग राज में पंचायती राज विभाग में तैनात अलोक मौरिया ने मीडिया में सौ पन्नों की जो डाइरी दी उसमें हर पेच पर स्वास्तिक और शुबलाब लिखा दिखा दिया उसके बाद उस पर हर महीने कहां से और किस काम से कितना पैसा मिला उसका हिसाब किताब लिखा नजर आया आलोक का दावा है कि ये लिखावट जोती मौरिया की है आलोक ने इसकी शिकायत होमगार्ड मुख्याले में की जिसके बाद मामले की जांच के आदिश दे दिये गए इसबीज एसडीम जोती मौरिया और उनके पती आलोक मौरिया की खबरें सुर्खियों में आने का असर बिहार के बकसर में दिखाए दिया जहां पिंटू नाम के एक आदमी पर उनकी अपनी पत्नी के पढ़ाई छुडवाने का आरोप लगा दिया पत्नी के मताबिक उनके पत्नी को इस बात का डर सताने लगा कि कहीं वो भी अधिकारी बनने के बाद उसे रिष्टा न तोड़ ले और इसी डर की वज़े से बकसर जिले में रहने वाले पिंटू ने अपने पत्नी के पढ़ाई चुडवा दी जानकारी के मताबिक पिंटू की पत्नी खुशबू उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में रहकर बिहार प्रशासनिक सेवा की तयारी कर रही थी लेकिन उनका कहना है कि यूपी की पीसे सदिकारी जोती मौरिया की कहानी सामने आने के बाद उन्होंने अपनी पत्नी को वापस अपने गाउं बला लिया लेकिन पिंटू के इस रवईये से परेशान होकर उनकी पत्नी खुशबू थाने पहुंच गी जिसके बाद पुलिस अधिकारियों ने पिंटू को समझाने की कोशिश की लेकिन SDM जोती मौरिया के पती आलोक मौरिया की हालत देखकर उन्होंने पत्नी को पढ़ाने से साफ मना कर दिया